नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। फ्रूट खाना हमारे सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, पर सबसे ज़्यादा एक ही फ्रूट होता है, वो है सेब। सेब जो है ना, उसे हमारे डॉक्टर्स भी कहते हैं कि रोज़ाना एक खाएंगे तो आप कभी भी बीमार नहीं पड़ेंगे। तो मैंने सोचा हर दफ़ा फ्रूट खाना तो अच्छा नहीं लगता है, तो आज इसकी चटनी बनाते हैं। तो ये ना सूखे सेब की चटनी है। ये जो सेब होता है ना, उसके टुकड़ों में काट लेते हैं और उसके बाद इसे सुखाया जाता है। ये जो सूखे सेब है काफ़ी बार मार्केट में तो काफ़ी आसानी से मिल जाते हैं, पर ये प्रसाद के तौर पर हमारे घर पर ज़रूर आते हैं। देखिए इसकी चटनी इतनी बढ़िया लगती है ना, पकौड़े, पराठे, रोटी, खिचड़ी के साथ। देखिए ये सूखे सेब इस तरह से होते हैं। ये मार्केट में काफ़ी आसानी से जहाँ पर ड्राई फ्रूट्स मिलते हैं वहाँ पर ये मिल जाएगा, या फिर प्रसाद के तौर पर भी आपने काफ़ी बार इसे देखा होगा। ये कुछ इस तरह से हो जाता है जब इसे सुखाया जाता है उसके बाद। तो इसकी चटनी बनाने के लिए कढ़ाई में मैंने एक चम्मच तेल डाल दिया है। जैसे ही गर्म हो जाए एक चौथाई चम्मच राई, चुटकी भर हींग, एक चम्मच भरकर चना दाल और एक चम्मच भरकर सफ़ेद उड़द दाल, और इन सभी को अच्छे से आपको भून लेना है एक से दो मिनट तक। उसके बाद इसके अंदर हम डालेंगे आठ से दस कड़ी पत्ते, दो कटी हुई इस तरह से हरी मिर्ची, और इसे भी हम थोड़ा सा भून लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसे मैंने थोड़ा सा भून लिया है। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ चार से पाँच जितनी लहसुन की कलियाँ छीलकर, और इसे भी हम अच्छे से थोड़ा सा भून लेंगे। अब इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ एक कटा हुआ इस तरह से प्याज, एक मीडियम साइज़ का प्याज था जिसे मैंने बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लिया है। इसे भी डाल देंगे और इसे भी अच्छे से भूनेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसे भूनने के बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक, और इसी के साथ एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। लाल मिर्च पाउडर मैंने इसलिए कम डाला है क्योंकि मैंने हरी मिर्ची ज़्यादा डाली है। अगर आप हरी मिर्ची कम डालते हैं तो लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिए ज़्यादा। यहाँ पर देखिए अब ये सूखे जो सेब थे वो भी मैंने डाल दिए और इसे हमें तीन से चार मिनट तक अच्छे से इसी तरह से चलाते हुए भूनना है ताकि सारी चीज़ें मसाले अच्छे से मिक्स हो जाए, अच्छे से भुन जाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन से चार मिनट हो गए और इन सभी को ना मैंने अच्छे से भूना है। अब इन सभी को आपको एक मिक्सर जार के अंदर डाल देना है। चटनी आपको सुनने में अजीब लग रही होगी, पर ये सच्ची में इतनी टेस्टी चटनी बनती है ना। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मैंने मिक्सर जार के अंदर सारा डाल दिया है। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधा नींबू का रस, इससे काफ़ी चटपटा स्वाद आएगा। और एक चौथाई कप इसके अंदर हम पानी डाल देंगे और ढककर इसे अच्छे से पीस लेंगे। अगर पानी डालने की ज़रूरत है तो आप और पानी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर चटनी गाढ़ी रखी है, आप चाहें तो थोड़ी सी पतली कर सकते हैं तो पानी डाल दीजिए और इसे फिर से पीस लीजिए। तैयार है ये चटनी, रोटी पकौड़े के साथ खाएं, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। और इसे पाँच से छः दिन तक, उससे भी ज़्यादा आप इसे फ्रिज में रख सकते हैं। तकरीबन आप इसे आठ से दस दिन तक रख सकते हैं फ्रिज में रखकर, और इसे ब्रेड के साथ भी खाइए, बहुत टेस्टी भी है, साथ ही साथ ये हेल्दी भी है। तो बनाना बनता है, ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स बताएं recipe कैसी लगी है। अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.